कि ये विद्व बॉनिंग एब्रिवन सेंवाल फॉम इयाई टेली एन आज पड़ाने ज़ा रहा हूं आज कर टॉपिक मारा है वह पर्मुटेशन इन पॉमिनेशन से थीक तो इसी के सात हम शुरू करते हैं पर्मुटेशन इन कॉमिनेशन का टॉपिक बहुत ही मज़़ा और अच्छे समय पढ़ना है और अच्छ समय देखना आगे हम पड़ते हैं बिल्गुल लगते हैं क्या होती है तो बहुत आपने की तो पहली होती है उसमें होती है कि different possibilities different cases में चीज़े हो रही होती है और adding methods को भी बोलता है और मैं ऐसे बोलता हूं और मैं तर इस example को हम बहुत ही basic और कि एक शुम्पल से एक एग्जामपल लैसे हुश समझने के गोहश्य करते हैं च्रॉंड है किसटीग है मुझे सीटी एस सिटी बी में जाना है तो मैं मिरे पास स सब्सक्राइब कि श्यांति तो पहला ओप्षिंघ भी ऐर यह से जाओं दूसर ऑप्षिंग मैं रोडवेप से जाओं निगेटें नो यह से जां कि दूसरे बात रेलवेज में माल लेते हैं हमारे पास दूप्षिंग ने तो इक रभिए और दूसरे है local train गे और चौट पीसरा में लेकर है तो रोड़वेस में भी मेरे पास माले लेकर डोने तीन और तीन आप्शिन कौन-कौन से हैं एक तो मैं बस लेकर चले जाओं तो अब जो मेरा और केस्ट जो मैं समझाना चाहरा था कि अगर मानलो मुझे सिटी ए सिटी बी में जाना है तो मैं या फिर आइधर आइविल चूज एर एर्वेज या मतलब और रोड़ वेज और रेल वेज तो जितने भी मेरे पास तरीके होंगे जितने मेरे पास possibilities होंगी कि मैं air से जा सकता हूं और air से जाने की कितने possibilities है या फिर एर इंडिया से या फिर इंडियो से तो इसकी दो possibilities हो जाएंगी तिक है रोड़ेस से जाने की मेरे पास किती पॉसिबिलिटीज हो जाएंगी तीन पॉसिबिलिटीज हो जाएंगी और रेलवेस से मेरे पास जाने की किती पॉसिबिलिटीज हो जाएंगी फिर से दो दो पॉसिबिलिटीज हो जाएंगी मैं जो और और यह फिर आईडिंग मेतड जो मैं कहना चाहिक जा रहा था कि जैसे कि यहां पर हम देख सकते कि एयर से जा सकते हिं जा जा सकते हैं तो इन तीमें वहां हैं को हम एक टाइम पर चूँज कर सकते हैं मतलब हमारे पास disrespect alcanz है आधिन तीमों में से यहां हम और इंगलिश हो और जहां भी आइदर और आए तो हम वहां पर किया यूज कर सकते हैं एडिशन वाला मेथड जो है वह यूजे मैं कहुंगे तो टोटल नंबर आफ केस जो मेरे बन जाएंगे टोटल वह बन जाएंगे 3 plus 3 sorry 2 plus 3 plus 2 जो कि हो जाएंगे 7 और 7 क्यों है क्योंकि यह और वाला केस था अगर यह एंड वाला केस होता है ना मतलए दूसरा जो केस है तो उसमें हम multiply करते हैं पर नहीं यहां पर सिर्फ हम add करेंगे क्योंकि यह addition वाला हमारे फिल्सक्स और यह है दो जैसे यह में था में फइस सहीं कि यह फिर में इन रिंडिंग कह पर आव जा सकता है एर के थ्रू जाने के पास मेरे पास कितना option बच गया वन प्लस वन कितना हुआ तू वैसे इट रेल से जाने के मेरे पास दो option हो गए और रोड से जाने के मेरे पास तीन option ठीक है तो यह था सिंपल सा addition method जो था adding method जो था यह फिर adding principle यह से बोल सकते हैं तो दूसरा एसे बी में जाना है और और ठीक है मैं कहा रहा हूँ और यह हिंदी वाला और ठीक है means एसे बी तक जाना है एंड बी से सी तक भी जाना है ना दोनों के दोनों जरनी है वो हमें simultaneously मतलब cover कर नहीं है तो एसे बी तक जाने के लिए माल लेते सेम रूट हमारे पास था area's जाने के लिए माल लेते हैं माल लेते हैं हमारे पास दो रोड थी ना एक रोड ए रोड वन और एक धी रोड टू तो इसे हम देख लेता है ना तो इसमें हम अगर कैल्कुलेट करेंगे ए से बी तक जाने के हमारे पास कितने अप्शन है तो हम किस तरीके से कैल्कुलेट करेंगे हम इस तरीके से गल्कुलेट करेंगे आड़िंग मेथेगा क्या प्लतों है या या मेफिर वाले में तो इसमें हम इसमें भी करता हैं तो तो रोड वन से हमारे पास जाने के कितने option है? 3 options है. ठीक है? और रोड टू से भी हमारे कास जाने के 3 options है. तो हम total जो हमारे पास number of options हो जाएंगे, वो कितने हो जाएंगे? टोटल 6 हो जाएंगे. है ना? तो यहीं मैं कहना जा रहा हूँ कि अब रोड जो बी से हमने सी तक calculate किया, कितने number of ways बनेंगे, वो भी हमने addition method से count किया है. कैसे? क्योंकि हम या फिर तो रोड वन से जा सकते हैं, या फिर रोड टू से जा सकते हैं. तो हम जो हमारे total number of ways हो जाएंगे, कि हमें A से C तक जाना है, उन दोनों का multiply करेंगे. अब multiply क्यों करेंगे? क्योंकि हमें A से B तक जाना है, and B से C तक जाना है. बीच में and आया, जहां पर हमने and यूज किया, वहां पर हम multiply करेंगे. है ना, तो हमारे total answer बन जाता है, वो 42 बन जाता है, तो I think कि ये clear होगा कि क्यों हमने, कहां पर हमने and वाला principle यूज किया है, और कहां पर और वाला, जैसे कि और वाला हम तभी यूज करते हैं, जहां पर हमारे पास options होते हैं, जहां पर हम यह देख सकते हैं, हम इन में से तो इसलिए total number जो था, वो add हुआ, पर A से B तक जाने में और B से C तक जाने में हमारे पास कोई option नहीं था, हमें total जो total travel करना है, A से C था, तो वो हमें travel करना है, फिर उस हिसाप से हम इस पे हमने and वाला principle यूज किया है, जहां पर भी मतलब and आ रहा है, मतलब A से B तक जाना है and B से C तक जाना है, तो इस case में हमने कहा किया, multiply के, ठीक है, आगे हमारे ये question है, काफी अच्छा तो question है, ठीक है, तो इसको हम solve करेंगे, तो इसको हम solve करने की कोशिश कटते है, ठीक है, तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने p की values देखी, कि मैं क्या क्या रखता हूँ, है ना, तो अब p की option रखने के लिए मेरे पास क्या है, options है, तो मतलब क्या होगा, adding वाला principle पहले use होगा, तो मैंने से पहले p की value 1 है, ठीक है, तो जब p की value 1 है, तो q मैं क्या क्या रख सकता हूँ, अब जैसे कि हमने देखा है कि यहाँ पर x क्या है, है ना, question यह ही है, कि हम हमें distinct rational numbers x find out करने कितने बन सकते हैं, ठीक है, और x के value 0 से 1 में होगा, अगर p by q, क्योंकि x क्या है, p by q है, x p by q है, तो हमें क्या करने है, इसको 1 से कम रखने है, तो p हमेशे क्या होगा, q से छोटा होगा, इसी basis पे हम अपनी सारी-सारी values q की रखेंगे, तो p is always less than q, यह हमे हमेशे ensure करने, ठीक है, जैसी p less than q हम देखेंगे, और q और p दोनों की values की sets आ रही है, p and q belongs to this set, अगर p और q की value set से belong कर रही है, तो q से क्या हो सकता है, 1 से बढ़ा ही होगा, तो 2, 3, 4, 5 और 6 सारे हो सकते है, अब p की value जब 2 होगी, तो क्या क्या हो सकता है, ठीक है, तो इसक इसकी value कर क्यों हो सकती है, 3, 4, 5 और 6 हो सकती है, वैसे 3 रखेंगे, तो 4, 5 और 6 हो सकती है, और 5 जब हम रखेंगे, तो 6 हो सकती है, अब 6 को हम नहीं ले पाएंगे, p की value में, क्यों, क्योंकि q, p से हमेशे बढ़ा होना चाहिए, और यहाँ पर मारपा 7 से कोई, 7 जैसे इसलिए हम इसको 5 और 6 तक ही रखेंगे, अब एक बात देखने वाली यहाँ क्या है, कि distinct rational numbers हमें find out करने हैं, तो distinct अगर मैं पूछूं कि 1 by 2 और क्या 4 by 8 distinct rational numbers हैं, तो नहीं हो गए, क्यों, क्योंकि 4 by 2 is also 1 by 2, दोनों के दोनों पर same rational number है, तो वैसे ही हो सकता है, यहाँ पर 2 को ले देते हैं, 1 by 2 बनेगा इसका, तो 1 by 2 और क्या हो सकता है, 1 by 3, 1 by 4, 1 by 5, यह तो same नहीं है, 2 by 3, 2 by 4, 2 by 4 is same as 1 by 2, ठीक है, तो यह भी नहीं होगा, 2 by 5 is also not 1 by 2, फिर 2 by 6 भी 1 by 2 नहीं होगा, 3 by 4, 3 by 6, 3 by 6, 1 by 2 है, ठीक है, बात बखी 4 by 5 यह सब नहीं होंगे, ठीक है, अब देख लेते हैं, 1 by 3, तो 1 by 3 देख रहें, 1 by 4 भी same नहीं होगा, ठीक है, 2 पे जाते हैं, 2 पे 2 by 3 भी same नहीं है, 2 by 5 भी, 2 by 6 is equal to 1 by 3 है ना, तो इसको भी हम cancel कर देते हैं, ठीक है, फिर 3 by 4, फिर 3 by 5, ठीक है, 4 भागी तो कुछ नहीं मैच होगा, है ना, 1 by 4 का देख ल 4 by 3 नहीं, 4 by 6 है, ये मैच हो जाएगा, ठीक है, तो ये जैसी मैच होगा, तो हमर पास इतनी values कम होगे, ठीक है, अब 2 by 5 किस नहीं हो रहे, 3 by 4 नहीं हो रहे, 3 by 5 भी नहीं हो रहे, 4 by 5 भी नहीं, और 5 by 6 भी नहीं, ठीक है, हमें 4 values अटानी पलेंगे, अब जो मैंने and वाला 2 भी हो, 3 भी हो, 4 भी हो, 5 भी, सारी सारी चीज़ें साइमल्टेनियस ली तो नहीं हो सकती, है ना, तो होगा क्या कि पी जो है, उसके cases है, मतलब पी possibilities है, 1, 2, 3 और 4, जो और वाला जो case लग रहा था ना, आइदर 1, और 2, और 3, और 4 या और 5, है ना, तो इस case में, जब 1 था ही है कि आप इन सबको add करेंगे हम, total जब हम इनको add करेंगे, तो हमारा 11 अंसर आजाएगा, 11 हमारा अंसर आजाएगा, और क्यों यह हमने add किया, क्योंकि P की क्या थी, possibilities थी है, मतलब और हम लेके चल रहे हैं, क्योंकि यह सारी सारी चीज़ें एक साथ नहीं हो, है ना, P, 1 और 2 दोनों एक साथ नहीं हो सकते हैं, इसलिए हम इसे add करना पड़ा, यह ही है, ठीक है, आगे एक और question हम देख लेते हैं, एक question, अगला question जो हमारा है, वो यह है, काफी simple सा है, बहुत basic सा है पर बहुत important भी है, ठीक है, एक letter है, number of four letter words, ठीक है, that can be formed out of letters of the word make, ठीक है, where repetition of the word is not allowed, है ना, फेल तो यह जान लेते हैं कि repetition of words क्या है, है ना, as in, जो word है, वो हमारे पास make है, हम पहली बात तो यह है कि हम सिर्फ four letter का ही word बना सकते हैं, लिखा है न, four letter word, और क्या लिखा है, repetition of word, word नहीं होगा, यह letter होगा, repetition of letter is not allowed, है, तो repetition of letter नहीं हो सकती मतलब, m, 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 यह भी तो एक word है, हम यहाँ पर यह नहीं देखेंगे कि उसका कुछ meaning बन रहा है नहीं बना, ठीक है, हम बस possibilities count करेंगे, कहीं भी कोई भी question आता है, तो हम उसमे possibilities count करेंगे, कि कितनी possibilities बन सकती है, हमें इस से कोई मतलब नहीं है कि उसका meaning बन रहा है या पर नहीं बन सकते हैं, यही बात है कि अब इसके हमें letters बनाने है, तो हम कैसे letters बना सकते हैं, अगर हम यह नहीं बना सकते हैं, हम ऐसा बना सकते हैं, M, E, A, K, या फिर K, E, A, M, है ना, या फिर M, A, K, M, A, K, M, A, K, E, या फिर K, A, M, E, या फिर कुछी बना सकते हैं, ठीक है, पर total अगर हम count रहना जाते हैं, तो वो काफी difficult होगा, फिर 4 letters हैं और सारे के सारे हमको बनाने हैं, तो काफी difficult हो हम आल लोगा, उसके लिए हम एक simple सा एक तरीका जो है, वो ही एक जैसी letter आ जाएगा, है ना, सब दुपे आएगा, मतलब इस पे भी आएगा, और इस पे भी आएगा, है ना, मतलब दोनों में आएगा, इस पे भी आएगा, and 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 इस पे भी आएगा, ठीक है तो मान लेते हैं यहाँ पर हमारे पास कितनी possibilities है कितने letter हमारे पास हैं उन में से हम जो पहले letter है वो choose करते हैं ठीक है तो हमारे पास letters क्या क्या है M है हमारे पास A है हमारे पास K है और हमारे पास E है ठीक है इन सब में से हमने कोई एक choose किया तो हमारे पास four possibilities है बिलकु तो अब इन में से हमने कोई एक लिया मान लेते हैं यह लिया और यह यह पर रख दिया अब यह तो यहां से गाया वो गया तो अगला जो बचा है उसमें पास कितनी और यह हमारा आंसर भी यह बहुत बेसिक सा क्वेशन आया है अगर हमारे पास हमें फॉर लेटर वर्ड बनाता है एक है एक फ्वेश्चन हम ले ले लेते हैं पहुत स्वेश्चन यह मान लेते हैं कि हमें A B C D और E में से कोई 5 लेटर नहीं 4 लेटर वर्ड बनाना है और सारी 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 कंडिशन से मैं कि नूर रिपिटेशन इस एलाउड तो हम क्या करेंगे पहले ओले लेटर ट्रसाइफ पेहली चार्शेन workshop प्रेंगे दूसरे कितने आप्शन रहें गए और यह वाली चीज बहुत इंपोर्टेंट है कि कहां पर हम और वाले यूज करते हैं और कहां पर एंड वाले यूज करते हैं क्योंकि बेसिकली जब क्वेश्चन आएगा तो यह बता कि नहीं आएगा कि इसमें एडिशन वाला प्रिंसिपल हो रहा है या फिर मल्टिप्लिकेश कंसा दूसरा वाला प्रिंसिपल यूुज कर रहा है या फिर कौन साथ दूसरा वाला प्रिंसिपल यूज कर ठीक है वगला हम देतें ठीक है 숍 ए विसे करते एंक इसे शर बेसिप्ट धेशन चं ङसे करते हैं यह बसिए रियर फालंइक एसे applies ठीक है तो basically n का factorial क्या होता है n का factorial होता है product of its first n natural number ठीक है मतलब basically कोई भी natural number n है तो उसका n into n minus 1 उसका पहले का number फिर उसका पहले as in 4 का factorial जो होगा वो क्या होगा 4 into 3 into 2 into 1 ठीक है बहुत easy सा है बहुत simple सा जिसे 10 का factorial क्या होगा 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 ठीक है तो यह 10 का factorial हो जागा ठीक है बहुत simple साय ठीक है कुछ इसमें बहुत rocket science है बहुत simple साय है ठीक है तो एक बात और इसमें interesting है कि 0 जो factorial होता है उसको हम क्या लिखेंगे 1 लिखते हैं यह ना यह तो बहुत क्लिए लिए हम क्या सकते हैं कि 1 factorial 1 होता है पर 0 factorial 1 होता है यह हम कैसे कह सकते हैं तो इसके लिए मैं एक बहुत important चीज जाने के जोट रहा है मैंने एक काम क्या है मैंने n प्लस 1 का factorial लिखा तो इन प्लस 1 का जो factorial होगा उसे मैं क्या यह लिख सकता हूं एन प्लस 1 इंटु संथ इंटु इंटु इस जो भी है हैं कि एससा देखते आई और सिश्दुक्रण न कीया है एसा रिखते जाओं ज मैंने इसको अन्तर बिरीदी तो इससको क्या मैंने डिख सकता हूं बिल्कुल लिख सकता हूं तो मैंने इसको क्या बिशक्िब कि रखता है बिल्कुल लाखता हूं यही बात है कि न फैक्टोरिल को या फिर तो से रिप्रेजेंट कर सकते हैं या फिर ऐसा भी दिखता है तो फिर से सब्सक्राइब बहुत ही बेसिक और बहुत ही सिंपल सी चीज है आगे हम दिखते हैं बहुत इंपोर्टेंट जो की फेक्टोरिल निटेशन के वारे में कई बार जहीं में पुछा जाता है और कई बार तो एडवांस में भी कई बार मतलब कुछ ना कुछ बिल्कुल नहीं पूछते हैं इस चीज को पूछ लिया जाता है मतलब एजन कहीं कुछ ना कुछ वैल्यू फाइंड और कुछ बहुत हो सकता है कि इस तरीके सब फाइंड आट करना पड़े एक्स्पोनेंट अफ़ प्राइम इन इन फैक्टोरिय यह बात तो हम सभी जानते क हम प्रोड़क्त लिख सकते हैं यह ना जैसे 20 एक प्राइब नंबर है पर इसे क्या लिख सकते हैं टू की पावर टू इंटु फावर वन इन फिर सेवन की पावर दिरो तो ऐसे जीरो वाले को चलो हम इंग्नोर मार देते हैं अभी लिए पर बिसिकली बात यह कि इसमें उसमें च्या है इस में 20 में 20 में 2 की पावर 2 ए और 5 एक्स्पोनेंट 1 है और बाकी सही नमबर्स का अट्ब्स में जीरो है बासिकली बात यह ही कितने बार मतलब उसमें यह number आता है मतलब अगर और हुआ कि तो को लाया गया होगा मतलब बहुत एजी सा कॉंसेट है पड़ाए कि कि फॉंपोजिट नंबर को किसी भी प्राइम के पॉम में लिख सकते हैं तो कैसा हम इसा को find out कर सकते हैं तो इसका बहुत ही सिंपल सा एक formula होता है बस एक बात इसमें ध्यान देने क्यों होती है कि of a prime number हम एक सिर्फ prime number का ही exponent अभी find कर सकते हैं इस formula है इस formula में हम सिर्फ prime number अगर P एक prime number है तभी इस formula को use कर सकते हैं ठीक है तो जैसे कि यहां पर लिखा है the exponent of a prime number P in n factorial is equal to n upon p यह जो फंक्शन है इस ग्रेटेश्ट इंटेजर फंक्शन यह है अब ग्रेटेश्ट इंटेजर फंक्शन क्या होता है इस इस ग्रेटेश्ट इंटेजर फंक्शन क्या होता है इदेट इस ग्रेटेश्ट इंटेजर इस लेस दन पेडिए हल्युल था इस थ्री उसका इंटेजर वाला पार्ट है, वह यह वाला function देटेए यहां पर भी यूज़ा है तो यही वाला जो फंक्चन है यही ग्रेटेश्ट इंटेजर पंक्चन यहां पर भी यूज़ा खरी एक बहुत इंपोर्टेंट और याद रखने वाली बात कैंगी इस इसी फॉंक्वले में लगाते हैं और गलत रख्के आज यह जो कि गलत है ठीक है अब इक्जांबल के लीड़ेते हैं मान लिया कि 3 का एक्स्पोनेंट हमें फाइंड करना है है 100 फेक्टोरियल की वैल्यू बहुत ही बढ़ी है इतनी बढ़ी है कि हम कैल्कुलेटर्स से कभी कर नहीं भाएंगे इसलिए यह फामुला बनाया गया है ठीक है 3 का है 3 प्राइम है हमारे वाला क्राइटीरिय तो बिल् हियह फर्स्पंपों को प्लाइब मात वाला यह 3 के प्लिल्यूक सब्सक्ते ना हमने 1112 प्लाइब अवे अंट छी बात यह कि 5 होता है ह्यों है से बड़ा भूल अंदर है इसे 3 की पावर 5 होता है 243 होता है ठीक है तो 100 upon 243 जो है वो actually हो गया है 1 से कम और greatest integer function की ये खासियत होती है कि अगर उसमें 1 से कम कोई number है 0 से 1 के बीच में कोई number है यही बात है कि यह तो 0 चले जाएगा पर इसके आगे वाली जो भी टर्मस है वो सारी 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 जीरो क्या सरी के पावर 600 से बड़ा नहीं होगा बिल्कुल होगा बड़ा यही बात है कि यह तो 0 चले जाएगा पर इसके आगे वाली जो भी टर्मस है वो सारी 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 जीरो तो इस पर हमें ध्यान देनी के ज़रुत है हमें calculate इतना कर रहे हैं सिर्फ इतना करना है लिए बहुत ह तो 27 से डिवाइट करेंगे तो 27 इंटु 4 तो 108 होता है मतलब 4 से तो काम होगा और 3 से जाद ही होगा तो 27 का इंटु 3 करेंगे तो 100 से तो काम ही होगा तो something in between 3 & 4 तो यहां पर मैं 3 देख सकता हूं लिख सकता हूं अब यह क्या है 81 है जाएगा और 1 कर दूंगा तो इसकी वैल्यू जो है वह वन और टू के बीच में होगी तो इसका ग्रेटेश बिजर वन ही होगा वन पॉइंट सम्टिंग होगा है तो अगर हम इसको केलकुलेट कर देते हैं तो 48 हमारा अंसर आ जाता है बहुत ही सिंपल सा यह फॉमुला थ काफी बार इसको यह यूज में आएगा तो आगे वाली कर दो अशनाओं सा यह जार हम अजाड़ बागे पिन हर रॉमुला अंसर बाड़ कि वाली तो इसका झारभा वाली होगा है तो आएगा इसको जए बड़ार रहाँ जए कि तो नहा कर दो थाय में हो प्राभा बागे प्राष्ण। झाल